तो दोस्तों क्या ये problem आपको भी देखने को मिल रही है जिए दोस्तों आप जैसे ही अपने mobile में gallery को open कर रहे हो और guys यहाँ पर इसको album में save करने की कोशिश करते हो तो guys वहाँ पर private album को option नहीं मिलता है जिए दोस्तों आप जैसे ही यहाँ पर add करने जा रहे हो तो create an album cut option पहले देखने को मिलता था आप वो देखने को नहीं मिल रहा है तो आज की वीडियों बताऊंगा कैसे हम इसको ला सकते हैं जिए दोस्तों बहुत आसान तरीके से बताऊंगा वीडियो आप एंट तक देखते रहिए like अभी उसे कर दीजिए इस वीडियो को चैनको subscribe कर लि चले जाना होगा दोस्तों साइटिंग्स पर आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर से नीचे स्कुराण करकर आँगें तो यहाँ पर एपस वाला एक option देखने को मिलेगा इस पर आपको यहां से क्लिक कर दिना होगा इसके बाद guys manage apps वाले एक option आएगा इस पर आपको click कर देना होगा यहां से आप जैसे ही click करोगे दोस्तों तो आप यहां पर एक search बार देखने को मिलेगा इस search बार को आप पर आपको click करना है आपको search बार पर आप जैसे ही click करते हो यहां से आपको gallery लिखकर guys यहां से search कर लेना होगा तो guys यहां पर मैंने gallery लिखकर search कर लिए आप guys यहां पर आपको gallery देखने को मिल रही है आप guys गैलरी पर आप जैसे ही click करोगे दोस्तों तो guys यहां पर से आप देख सकते हो storage वाले option देखने को मिल रहा है तो इस storage वाले option पर आपको click करना है यहाँ पर click करने के बाद दोस्तों सब से नीचे आपको एक option देखने को मिला clear catch करकर तो इस पर आपको click करना अब यहाँ से guys okay आपको कर देना होगा दोस्तों अब इससे होगा यह कि guys जो के अच्छा था गैलरी का वो किलियर हो चुका है दोस्तों और अब गाईज यह जो ऑप्शन है गाईज आपके पास शो होने लगे है दोस्तों क्योंकि बहुत लोगों के पास यह ट्रिक वर्क करी है दोस्तों तो आपके पास भी करेगी बगी और भी कोई प्रोब्लम अगर को आती है से सम्मन्द कमेंट में मुझे बताईए दोस्तों उसका भी मैं फिक्स करने का ट्राइक करूंगा यह वीडियो में यहीं तक थी आई होप वीडियो को पसंद होगी मिलता हूं अगली वीडियो में